सो welcome back guys, आज है शिवरात्रि और शिवरात्रि पे एक स्पेशल वीडियो लेके आ गए, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। और एक अनाउंसमेंट जरूर करना चाहूँगा कि आज है मेरा एनिवर्सरी, तो आप लोग चाहो तो हैप्पी एनिवर्सरी लिख सकते हो सभी लोग। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा आपने वीडियो के स्टार्टिंग में वीडियो देखा था, यही वीडियो बनाने वाले हैं और बहुत ही यूनिक है और बहुत ही कमाल का है, एकदम आपको मजा आएगा देख के और बनाएंगे काफ़ी अच्छा लगेगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले जरूर बोलना चाहेंगे कि वीडियो को एक जरूर लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और दोस्तों में भी शेयर कर देना। गाइस सबसे पहले हम लोग Alight Motion एप्लीकेशन यहाँ से ओपन कर लेंगे, ठीक है। इसके बाद से जैसे जैसे मैं सेटिंग बताऊंगा, सेटिंग को पूरा दिखेगा तभी आप लोग प्रॉपरली समझ पाओगे और सीख पाओगे। मैं कोशिश करूंगा एग्जैक्ट बताने के लिए, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे ये प्लस वाला ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे नौ सोलह का रेशियो ले लो। यहाँ पे आप दोस्तों ये जो है यहाँ पे सेवन ट्वेंटी कर दो, रेजोल्यूशन में सेवन ट्वेंटी, फ्रेम रेट में थर्टी रख लो, बैकग्राउंड में ब्लैक लेके क्रिएट प्रोजेक्ट पे आपको क्लिक कर देने होंगे, ठीक है। यहाँ पे अपना एक फ़ोटो को ऐड करना होगा, जिस भी फोटो के ऊपर आप अपना स्टेटस वीडियो को एडिटिंग करना चाहते हो। तो उसके लिए यहाँ पे प्लस करेंगे। प्लस कर देने के बाद यहाँ पे मीडिया वाले ऑप्शन पे चले जाएंगे गाइस। मीडिया वाले ऑप्शन पे जाने के बाद अपना गैलरी से एक फ़ोटो को ऐड कर लेंगे गाइस। तो चलिए इस बार हम लोग ये वाला फ़ोटो को ऐड कर लेते हैं। देख सकते हैं ये वाला फ़ोटो हम ऐड किए हैं। अब आपको करना क्या है, थ्री डॉट पे क्लिक करके फिल कंपोजिशन एरिया सेलेक्ट कर देनी है। उसके बाद से मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे क्लिक करना है। ऊपर से थर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से इस तरीके से हल्का सा आपको जूम कर लेना होगा, ठीक है। अब इसी पे क्लिक करना है, यहाँ से इस वाला ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से एक डुप्लीकेट लेयर कर देना है। जो डुप्लीकेट लेयर होगा ये ऊपर में रहता है, तो ऊपर में क्लिक करेंगे, फिर मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाएंगे, फिर थर्ड वाला ऑप्शन पे जाने के बाद इसको इस तरीके से करके छोटा कर देंगे गाइस, ठीक है। ये छोटा हम लोग कर देंगे थोड़ा सा, ठीक है। अब ध्यान देना है आपको, ठीक है, यहाँ से ध्यान दो। अब आपको स्क्रीन पे टैप करना है, फिर नीचे वाले फोटो पे आपको क्लिक कर लेने होंगे, ठीक है। नीचे वाले फोटो पे क्लिक कर लेने के बाद आपको इफेक्ट पे जाने हैं, यहाँ से ऐड इफेक्ट पे जाने हैं। इसके बाद से दोस्तों ऑप्शन मिलता है ब्लर का, ब्लर वाला ऑप्शन पे जाओगे, यहाँ से गॉसियन ब्लर को सिलेक्ट करना है, यहाँ से स्टैंडर्ड सेटिंग को क्लिक कर लेना है, ठीक है। अब गॉसियन ब्लर को जो आप ऐड किए हो इसको पूरा का पूरा एकदम लास्ट तक कर देने होंगे, ठीक है, जितना लास्ट है। तो यहाँ पे देख रहे हो टू पॉइंट ट्रिपल जीरो, तो टू पॉइंट ट्रिपल जीरो तक आपको इसको रख देने होंगे, ठीक है। यहाँ से इसी एरो पे करके बंद कर लेंगे, ठीक है। अब आपको करने क्या है, फिर से एक और इफेक्ट लगाना है, तो उसके लिए फिर ऐड इफेक्ट पे जाएंगे, उसके बाद से प्रोड्यूसर पे जाएंगे गाइस। प्रोड्यूसर पे जाने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है स्टाइपल्स का, तो स्टाइपल्स पे क्लिक कर लेंगे, यहाँ से स्टैंडर्ड सेटिंग को क्लिक कर लेंगे गाइस, ठीक है। अब आपको स्टाइपल्स को इसको ऑन कर लेने होंगे। यहाँ पे आपको ध्यान से देखना होगा, काउंट पे आप क्लिक करोगे, काउंट पे क्लिक करने के बाद ये दस रहता है बाय डिफॉल्ट, ठीक है। तो इसको आपको इधर से आपको काउंट को हंड्रेड कर देने होंगे, ठीक है। तो इसे इधर से देख लो, काउंट को हम लोग पूरा का पूरा हंड्रेड करेंगे, एग्जैक्टली हंड्रेड एकदम हो गया, ठीक है। अब नीचे आनी है, विड्थ वाला ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद विड्थ फिफ्टी रहता है तो इसको थोड़ा सा बढ़ा के इधर से एटी कर देने होंगे, ठीक है। उसके बाद से एंगल पे क्लिक करना है, एंगल 45 डिग्री बाय डिफ़ॉल्ट आपको मिलता है, तो इसको आपको करने क्या है, इधर से आपको 180 डिग्री कर देने होंगे, ठीक है। तो इसको हम लोग इधर से 180 डिग्री कर देंगे, क्लियर है। अब नीचे आएंगे, नीचे आओगे तो यहाँ पे पिंच पंच आउट का एक ऑप्शन मिलता है, तो पंच आउट को यहाँ पे इसको ऑन कर देंगे, ठीक है। अब ये देखो कुछ इस तरीके से कलर आपको देखने को मिल जाता है नीचे में, ठीक है। अब नीचे आओगे, स्मूथिंग पे क्लिक करना है, स्मूथिंग को इधर से बढ़ा के हम लोग को इधर से हम लोग को बढ़ा के कम से कम 200 के करीब रख देना है, ठीक है। तो चलो इधर से हम लोग 200 रख देते हैं क्लियरली। इतना काम हो जाने के बाद अब आपको स्क्रीन पे टैप कर देना है। अब देखोगे तो कुछ इस तरीके से ये देखने में लगेगा, ठीक है। अब ध्यान देना है दोस्तों, अब आपको करना क्या है, यहाँ पे ऊपर वाला फोटो पे आपको क्लिक कर लेना होगा, ठीक है। ये अब ऊपर वाला फोटो में हम लोग इफेक्ट लगाने वाले हैं, तो ऊपर वाला फोटो पे क्लिक करेंगे, इफेक्ट पे क्लिक करेंगे, यहाँ से ऐड इफेक्ट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद से दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है नीचे में ऑपोसिटी एंड विजिबिलिटी, तो ऑपोसिटी एंड विजिबिलिटी पे जाओगे, यहाँ पे फेदर का ऑप्शन मिलता है, फेदर को क्लिक करोगे, यहाँ से स्टैंडर्ड सेटिंग को क्लिक कर लेना है, ठीक है। इसको सबसे पहले इधर से आपको बढ़ा देना है फेदर को, तो इधर से आपको 355 के करीब आप रख दो, तो देखोगे तो एकदम नीचे वाला जो लाइनिंग जो दिख रहा है और इस फोटो में जो लाइनिंग दिख रहा है, मतलब दोनों एक साथ मैचिंग टाइप का हो जाएगा, ऐसा लगेगा नहीं, ऐसा लगेगा कि इसके साथ ही ये फोटो है, ठीक है। अब इसको जो थ्री रहता है इसको आपको इधर से टू कर देने होंगे, ठीक है। हो गया क्लियरली। अब ये देख सकते हो कुछ इस तरीके से लग रहा है। अब आपको यहाँ पे प्लस करने हैं, प्लस करने के बाद मीडिया पे जाएंगे, मीडिया पे जाने के बाद इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में आपको एक पीएनजी मिलेगा, उस पीएनजी को यहाँ पे सिंपल सा ऐड करने होंगे। तो चलिए उस पीएनजी को मैं यहाँ पे सबसे पहले ऐड कर लेता हूँ। तो गाइस आप देख सकते हैं ये वाला पीएनजी मैंने अपना यहाँ पे ऐड कर दिया है, ठीक है। अब आपको मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाना है, इस पीएनजी को आप ऊपर में यहाँ पे रख देंगे, एकदम बीचों बीच में रखेंगे। इसको हम लोग को इधर से थोड़ा सा छोटा कर देंगे, छोटा कर देने के बाद यहाँ पे हम लोग को इस तरीके से रखने होंगे, ठीक है। इसके बाद यहाँ से हम लोग बैक करेंगे, फिर से ऐड इफेक्ट पे क्लिक कर लेंगे, यहाँ से ऐड इफेक्ट पे क्लिक कर लेंगे और यहाँ से आप जाना होगा कलर एंड लाइट पे चले जाओगे। यहाँ पे एक लॉन्ग शैडो का ऑप्शन मिलता है, लॉन्ग शैडो पे जाने के बाद इसको ऑन कर देना है और इसको हम लोग को लॉन्ग शैडो को थोड़ा सा कम कर देना है, ठीक है। तब काफ़ी अच्छा लगेगा आपको देखने में, ठीक है। अब यहाँ से इसको भी हम लोग बंद कर देते हैं। अब आपका काम क्या है, इन दोनों को सिलेक्ट करना है, वन टू ऊपर वाला दोनों को सिलेक्ट करना है और ये ऊपर में देखोगे तो तीन चार ऑप्शन आपको मिलता है, ठीक है। तो आपको ये फर्स्ट वाला ऑप्शन को यहाँ पे क्लिक कर देना होगा, ठीक है। अब ये दोनों एक ग्रुप में बन जाएगा, ठीक है। अब इसी ग्रुप पे क्लिक करना है, इफेक्ट पे जाना है, यहाँ से ऐड इफेक्ट पे जाना है, उसके बाद मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाना है, यहाँ से ऑक्सीलेट को चूज करना है, यहाँ से स्टैंडर्ड सेटिंग को क्लिक करना है, ठीक है। अब ये एंगल को सबसे पहले आपको 90 डिग्री पे सेट करना है, तो चलिए इसको सबसे पहले हम लोग 90 डिग्री यहाँ पे रख देते हैं। हो गया क्लियर।
इसके बाद नीचे आओगे फ्रीक्वेंसी पे क्लिक करना है। फ्रीक्वेंसी पे क्लिक कर लेने के बाद इधर से हम लोग को रखना है 0.25, ठीक है। अब मैग्नीट्यूड 25 ही रहेगा। अब ये यहाँ तक का काम आपका कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पे हम लोग को गाना एक ऐड करना है तो प्लस करना है, मीडिया पे जाना और अपना गैलरी से हम लोग जो video editing किए हैं उसी का साउंड यहाँ पे ले लेंगे गाइस, ठीक है। तो ये वाला वीडियो है, अब इसी वीडियो पे क्लिक करते हैं हम लोग। ऊपर में डिलीट के राइट साइड में थ्री डॉट का ऑप्शन मिलता है, इसको क्लिक करना है। यहाँ से एक्सेप्ट ऑडियो कर देना है, वीडियो पे क्लिक करके वीडियो को डिलीट कर देना है। इसके बाद से साउंड पे क्लिक करके होल्ड रखना है, नीचे मिला के छोड़ देना है। स्लाइड करके लास्ट तक चले जाओगे, इस फोटो पे क्लिक करोगे, स्पीड पे क्लिक करोगे, इस एरो पे क्लिक करोगे, फिर स्क्रीन पे टैप करना है, फिर इस इस फोटो पे क्लिक करना है, स्पीड पे क्लिक करना है, इस, इस एरो पे क्लिक करके यहाँ पे टैप कर देना है, ठीक है। अब यहाँ से आपका गाना स्टार्ट हो रहा है हर हर शंभू। तो हर हर पहला वर्ड हम लोग यहाँ पे सीखने वाले हैं, तो ध्यान से देखिएगा, ठीक है। अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है मेरा हर हर शंभू, तो यहाँ पे प्लस करेंगे, टेक्स्ट पे जाएंगे, यहाँ पे हम लोग आइस लिखेंगे हर हर, ठीक है, हर हर लिख देते हैं। ये अलाइनमेंट वाला ऊपर में लेफ्ट साइड के कॉर्नर पे देखोगे तो एक अलाइनमेंट का ऑप्शन मिलता है, इसको एक बार क्लिक करोगे ये बीचों बीच में आ जाएगा। रोबोटो रेगुलर पे जाओगे गाइस और यहाँ पे आपको ये वाला फॉन्ट मिल जाएगा, ये वाला फॉन्ट ले लेना। उसके बाद से आपको ये कलर पे क्लिक करना है, यहाँ से वाइट कलर को चूज करना है। 18 पीटी पे जानी है, थोड़ा सा इस तरीके से करके बढ़ा के 24 कर देनी है, इसको थोड़ा और आगे तक बढ़ा देना है, ठीक है। अब यहाँ से हम लोग ओके कर लेते हैं। उसके बाद से मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे आएंगे, इस टेक्स्ट को अच्छा से हम लोग को यहाँ पे एडजस्टमेंट करने होंगे कुछ इस तरीके से, ठीक है। इसके बाद से आपको करना है कि ये एरो पे क्लिक करोगे तो जहाँ तक आपका बीट रहेगा वहीं पे जाकर रुकेगा, बाकी पार्ट को यहाँ से हम लोग कट कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे इफेक्ट पे क्लिक करेंगे गाइस, ऐड इफेक्ट पे क्लिक करना है, उसके बाद से टेक्स्ट पे चले जाना है, यहाँ से टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म को लेना है, उसके बाद स्टैंडर्ड सेटिंग को क्लिक कर लेना है, ठीक है। अब सबसे पहले यहाँ पे बहुत ही ध्यान से देखना होगा गाइस टेक्स्ट में एनिमेशन कैसे लगाया जाता है। तो इसके लिए टेक्स्ट का शुरू में रहेंगे, एक प्लस कर देंगे, स्टार्ट वाला ऑप्शन पे हैं आप, ध्यान से देखिए। इसके बाद से लास्ट से थोड़ा पहले रहोगे, एक और प्लस कर देना है और इसको हंड्रेड कर हंड्रेड हंड्रेड हम लोग कर देंगे, ठीक है। नीचे आओगे, यहाँ पे लेयर पे सिलेक्टेड रहता है बाय डिफॉल्ट, तो आपको कंपोनेंट पे सिलेक्ट कर देनी है। इधर एंगल स्केल को कुछ भी नहीं करना है, स्टेट्स को भी कुछ भी नहीं करना है, अल्फा पे क्लिक करना है, अल्फा को पूरा का पूरा माइनस में वन ट्रिपल जीरो कर देनी है। इसके बाद से नीचे आओगे, एक ऑप्शन मिलता है is in is out, तो is in को हंड्रेड परसेंट, is out को माइनस में हंड्रेड परसेंट कर देना है। ओवरलैप पे क्लिक करना है गाइस, ओवरलैप पे क्लिक कर देने के बाद इधर से आपको फोर हंड्रेड रखना है ओवरलैप को, ठीक है।
तो इधर से हम लोग 400 के करीब रखेंगे ओवरलैप को। तो ध्यान से देखिए, बस लगभग कंप्लीट हो गया अपना वीडियो। ये देख सकते हो, अब आपको वीडियो जो दे है कुछ इस तरीके से देख सकते हो प्ले होता हुआ नजर आएगा, ठीक है। ये पहला काम कंप्लीट हो गया। अब यहीं से आपको दूसरा वर्ड लिखने के लिए यहाँ से कॉपी लेयर कर देने होंगे। जहाँ पे आपका वर्ड दूसरा स्टार्ट हो रहा है वहाँ से पेस्ट कर दो और जो भी आपका वर्ड है इस पर क्लिक करना है, एडिट टेक्स्ट पे जाना है। यहाँ पे जो भी आपका वर्ड है वर्ड को लिख के ऊपर में राइट साइड के ऊपर में देखोगे कॉर्नर पे राइट का ऑप्शन है, टिक का ऑप्शन है, इसको टिक कर दोगे आपका सेकंड वर्ड भी कंप्लीट हो जाएगा। इसी तरीके से आप पूरा का पूरा वर्ड बहुत ही आसानी से लिख सकते हैं। तो I hope कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा, बहुत अच्छा लगा होगा, आप ये वीडियो बहुत अच्छे से सीख गए होंगे, समझ गए होंगे। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को जरूर एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और दोस्तों में भी शेयर कर देना। धन्यवाद दोस्तों, thank you, thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, love you all. इस वीडियो को सेव करने के लिए शेयर वाला ऑप्शन पे जाओगे, वीडियो सेलेक्ट रहेगा, यहाँ से एक्सपोर्ट करोगे तो वीडियो आपका गैलरी में सेव हो जाएगा गाइस।